लाई और में सुधर प्रेट सिस्क्राइब फीचर लोड़े इंप इस तवल इकन हाई फ्रेंज आजम बात करने वाले हैं एसुस जैनफोन 5ZZS620 के एल के बारे में और यह फोन एसुस कंपनी ने अनौस किया था फाबरी में ही और यह रिलीज होगा एपरिल से जुन के तो आई हम देख लेते हैं क्या होते हैं इस फोन के फीचर्स क्या होते हैं इस फोन के स्पेसिफिकेशन्स और क्या होते है मेरे अपने उपेनियन उसको लेकर की फोन कैसा है या फिर आपको फोन लेना चाहिए या नहीं तो नेटो की बात करें तो यहां पर आपको 2G, 3G, 4 4G3 का support मिल जाता है body slim मिल जाती है आपको weight 155 gram का iPhone का build phone front side में glass से aluminium की body बाइक साइड में sim की बात करें तो dual sim nano sim लगा सकते हैं dual standby के साँ display की बात करें तो hyper cc capacitive touchscreen मिलती है 60 mm colors के साथ screen size 6.2 inches के मिल जाती है resolution की बात करें 402 ppi density के साथ यहां पर आपको display मिलती है 18.59 ratio जो 18.09 का थोड़ा सा improved model multi touch भी हां पर आपको मिल जाता है 10 fingers के साथ protection करने Gorilla Glass की है लेकिन कौन सा version Gorilla Glass का यह नहीं बताया Asus Zen phone का interface यहां पर आपको मिल जाता है 5.0 का platform के बात करें तो Android 8.0 Oreo मिलता है chipset की बात करें तो कुल कॉम MSM 8998 snapdragon 845 का CP की बात करें तो octa core 4x 2.7 GHz का जो आता है Quiro 385 का gold और एक है 4x 1.7 GHz का जो आता है 385 silver का GPU यहां पर आपको Android 630 का मिल जाता है memory card यहां पर अपलगा सकते हैं 400 GB तक sim slot 2 का यूज करके internal stories की बात करें तो 256 GB की story जहां पर आपको देखने को मिलती है 8 GB के साथ और एक जगा पर 128 GB की storage 6 GB के साथ और एक जगा पर 64 GB की storage 4 GB के साथ यहां की बात करें तो rare side में आपको दो camera मिलते हैं एक है 12 megapixel का जिसका एक पेट्चर 1.8 और एक है 8 Megapixel का जिसका पेट्चर एक स्लाइश 2.0 दोनों यह आते हैं जाइरो EIS autofocus डूल LED डूल 10 flash के साथ वीडियो यहां पर आप 2160 पिक्सल की full HD quality 1080 पिक्सल के HD quality और 720 पिक्सल में record कर सकते हैं फ्रंट कैमरा की बात करें तो 8 Megapixel का फ्रंट कैमरा आता है जो आता है जाइरो EIS के साथ और यहां पर भी आप 1080 पिक्सल की HD quality में वीडियो रिकॉर्ट कर सकते हैं और इसका पैट्चर है f flash 2.0 सांड के बात करें तो अधिक्सल के बात करें तो फिंगर प्रेशन एंपी 3 वैब रिंग्टॉंग लाओर स्पीकर डूल स्पीकर के सांथ जो आता है 3.5 mm का jack sound quality काफ ही अच्छी है विलन के बात करें तो वाइफाई वाइफाई डिरेक्ट होट स्पॉर्ट ब्लूटूथ 5.0 एटुडीपी अलिका जीपिस मिल जाता है विते जीपिस ग्लोनेस पीडियस के सांथ नफसी भी मिल जाता है रीडियो भी मिलता है यूस भी मिलता है 2.0 5C 1.0 का सिंसिस की बात करें तो फिंगर प्रिंट जारो प्रिक्सिमिटी और कंपस आइफोन से भी छोटा नौच है इसका देख सकते हैं आप मैसे आइफोन का फुल कॉंपी भी है ये फोन मेसेंजिंगी बात करें तो SMS, SMS, E-mail, PUSH, E-mail, IM Browser, HTML5 का फास्ट पैटरी मलता है 2A के साथ पैटरी की बात करें तो बिना नकलना वाली लिए उन बात करें तो मीट नाइट ब्लू और मीटी और सिल्वर मिलता है प्राइस की बात करें तो 480 यूरो जो 256 GB और 8 GB वाला है उसकी प्राइस होगी इंडिया में 40,000 ऐप रॉक्स जी हां 40,000 फिर 35,000 और फिर आखिर में आप कि या जाती है 30,000 तो यार अगर ये price ये expected price ही ये price conform नहीं है कि ये price होगी ही तो अगर ये price होती है तो मैं तो आपको बلकL 아닌 упill भी ये गनी suggest करता कि आप इस phone को जाकर buy करें क्योंकि इस price में थोड़ा सा महधा हो जा रहा है कुछ फीचर्स और कुछ कॉल्टी नहीं मिल रही है पर इसी प्राइज में और जबकि इनका खुद का जो है असुस जन फोन 5ZE620 के अल वो इससे बेटर निकल के आ जा रहा है अगर आप नहीं देखेंगे इस फोन के प्रोसेसर को तो क्योंकि प्रोसेसर इसमें अच्छा ल नहीं है वन प्लस 5T मुच बेटर निकल कर आता है वैसे ये भी अच्छा है अगर हमें बजट प्राइज में इंडिया में लाउंच अब होता है तो एक बजट प्राइज में लाउंच होता है 15 से 20,000 के बीच तो कमाल कर देगा ये भी फोन और इसका जो पहले वाला था इस देखना पसंद करते हैं और आने वाले वीडियो स्मिस नहीं करना चाहते तो चैनल को सब्सक्राइब करना पिलकुल मत भूले हैं और सब्सक्राइब करने के पाद लेटिश वीडियो सबसे पहले देखने के लिए पहले आइकन को दबाएं आपका दिन शुब और चैहिंद झाल झाल